Rajasthan में प्रधानमंत्री narendra modi चुनावी बिगुल लगातार एक के बाद एक बजाते जा रहे हैं और उन्होंने ये तय कर दिया है कि इस बार चुनाव में मुद्दा होगा lal dairy. जी हां, वही lal dairy जो कि गहलोत सरकार के लिए गले की फांस बनती जा रही है। lal dairy को लेकर लगातार अपडेट आ रहे हैं। गुढ़ा ने कहा था रफीक खान ने छीनी, रफीक खान का बयान आया है कि dharmendra rathore डायरी लिखते थे लेकिन उनके पास वो डायरी नहीं है। गुढ़ा द्वारा जो बताई जा रही है वो डायरी उन्होंने नहीं छीनी। एक डिजिटल चैनल को उन्होंने बयान दिया है रफीक खान ने। और दूसरी ओर dharmendra rathore ने भी ये कहा है कि वो गांधी डायरी जरूर लिखते रहे हैं और तीन डायरियां ईडी के पास हैं। अब ये तीन डायरी ईडी के पास है, इसमें से क्या कुछ निकल के आएगा यह भी देखने वाली बात है। लेकिन डायरी गजब का चर्चा का विषय होने वाली है। डिजिटल के दौर में जब लोग खाता बुक का इस्तेमाल कर रहे हैं, जब गूगल नोट का इस्तेमाल कर रहे हैं, एप्पल नोट का इस्तेमाल कर रहे हैं, वैसे में डायरी लिखने की आदत dharmendra rathore की अभी तक कायम है या नहीं वो तो खैर चर्चा का विषय उनके लिए है। लेकिन हम चर्चा कर रहे हैं प्रधानमंत्री द्वारा जो आज Sikar की सभा में बात कही गई है, उनका यह कहना है कि यह डायरी इस बार चुनाव में खासा अलग तरीके का रंग दिखाएगी और यह रंग कांग्रेस के लिए भारी पड़ने वाला है। प्रधानमंत्री के अगर स्पीच को सुने तो अपन जानते हैं क्या कुछ कहा प्रधानमंत्री ने डायरी को लेकर, आइए सुनते हैं।
भाई और बहनों, कांग्रेस ने Rajasthan में सरकार चलाने के नाम पर सिर्फ लूट की दुकान चलाई है, झूठ का बाजार सजाया है। कांग्रेस का मतलब ही है लूट की दुकान, झूठ का बाजार। और लूट की इस दुकान का सबसे ताजा प्रोडक्ट है, ताजा प्रोडक्ट Rajasthan की lal dairy. आपने lal dairy के बारे में सुना है ना? सुना है ना? कहते हैं इस lal dairy में कांग्रेस सरकार के काले कारनामे दर्ज है। लोग कह रहे हैं कि lal dairy के पन्ने खुले तो अच्छे अच्छे निपट जाएंगे। कांग्रेस के बड़े से बड़े नेताओं की इस lal dairy का नाम सुनते ही बोलती बंद हो रही है। ये लोग भले ही मुंह पर ताला लगा ले, लेकिन ये lal dairy इस चुनाव में पूरी कांग्रेस का डिब्बा गोल करने जा रही है।
तो जैसा कि आपने देखा, प्रधानमंत्री बता रहे हैं कि इस डायरी वाला जो विवाद है इससे ये साबित होता है कि यहाँ पे घोटालों का एक सिस्टम है जिसको लेके भारतीय जनता पार्टी अगले चुनाव में मूव बनाएगी। प्रधानमंत्री के इस स्पीच में प्रदेश की लॉ एंड ऑर्डर यानी कि कानून व्यवस्था को लेके एक बड़ी बात कही गई है कि Rajasthan एक शांत प्रदेश था, यहाँ पर बहन बेटियां भी सुरक्षित नहीं हैं। प्रधानमंत्री ने सीधे तौर पे महिला सुरक्षा का मुद्दा उठाते हुए Rajasthan सरकार को लेके एक बड़ी बात कही है। साथ ही आज सुबह से जो देखने को मिला कि मुख्यमंत्री ashok gehlot स्वास्थ्य खराब होने के कारण उनका स्पीच वर्चुअली होना था या नहीं होना था, इस मुद्दे पर पीएमओ और सीएमओ दोनों जो ऑफिसेज हैं उनके बीच में जद्दोजहद नजर आई। ashok gehlot ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ashok gehlot ने स्पीच और डायरी को लेके जो बात कही है उसको सुनवाते हैं आपको, क्या कुछ कहा है सीएम ashok gehlot ने।
साढ़े ग्यारह सौ रुपये का करके मचा रखी है, लूट मचा रखी उन्होंने। लाल सिलेंडर को, सिलेंडर का रंग लाल है, वो डायरी का रंग लाल बता रहे हैं, मैं बता रहा हूँ असली तो ये है आपके सामने। मैंने सुना लाल टमाटर जो है वो एक सौ पचास किलो रुपये हो गया है, लूट उन्होंने मचा रखी है, वो लाल टमाटर है। प्रधानमंत्री जी को बजाय लाल डायरी की बात करनी, जो कपोल कल्पित डायरी है, कोई डायरी है ही नहीं, उसको लेकर राजनीति हो रही है, उसके बजाय तो उनको चाहिए असली पे आए, लाल टमाटर लाल है। और महंगाई की मार से आमदनी जो खत्म हो रही है तो गुस्से में लोगों का चेहरा लाल हो गया है, उसकी बात करते हैं भाई कैसे मैं इनको राहत दिलाऊं, वो बात नहीं करेंगे। चुनाव आ रहे इसलिए भारतीय जनता पार्टी को जनता आज सिग्नल दे चुकी है Sikar के अंदर, तो जनता समझ गई है और आने वाले वक्त में उनको लाल झंडी दिखा दी जाएगी। ये जो लाल झंडी लाल डायरी की बात करके जो षड्यंत्र किया गया है सरकार के खिलाफ में।
तो अब साफ है कि Rajasthan अब चुनावी मोड में पूरी तरह से सक्रिय है। इसी बीच अगर बात करें कांग्रेस और बीजेपी की, तो भारतीय जनता पार्टी के 15 बड़े नेता बीते कुछ ही दिनों में Rajasthan में राष्ट्रीय स्तर के नेता कई सभाएं कर चुके हैं, लेकिन कांग्रेस की ओर से यहां कोई नहीं आ रहा। साथ ही चौथी बार गहलोत सरकार का नारा भी अब नजर नहीं आ रहा। ऐसे में देखना है कि कांग्रेस काउंटर कैसे करेगी। फिलहाल जो कि rajendra gudha की lal dairy से जूझ रही है और rajendra gudha लुत्फ ले रहे हैं ऊंट पर अपनी यात्रा निकालने का। thinq360 के माध्यम से आप Rajasthan के खास और राजनीतिक पहलुओं से रूबरू होते रहें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।